Class 6 exercise 11.1 question number 4 express the following ratio as a percent ये ratio में हमें value दी हुई है 3 ratio 4 इस value को हमें percent में convert करना है तो पहले इसकों fraction में convert करेंगे फिर हम किसी भी number को अगर हमें percent में convert करना होता है तो हम उसे 100 से multiply कर देते हैं 4 बंजा 4 और 4 को 100 में जब divide करेंगे तो 25 बजाएगा 3 multiply 25 25 तिरी जा 75 percent आप खुछ से करेंगे question number e है 12 ratio 38 इसको हमने fraction में convert कर लिया और percent में convert करने के लिए हम इसको 100 से multiply करेंगे 1,200 upon 38 31.578 percent एक rule होता है इसमें क्या होता है लास्ट वैल्यू जो है वो अगर 5 से बड़ी होती है 5 या 5 से बड़ी होती है तो इसके पहले वाली नंबर में हम एक प्लस कर चुदता है 31.58 percent एप रोक्स